नमस्कार दोस्तों, Saving Fund चैनल में आपका स्वागत है। आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में FD यानी कि Fixed Deposit की जो इंटरेस्ट रेट है उसके बारे में है जो कंपेयर करने वाले हैं, जिसमें दोस्तों पहला है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और दूसरा है यहाँ पर इंडिया पोस्ट यानी कि post office. दोस्तों एसबीआई और post office दोनों में ही फिलहाल जो जो इंटरेस्ट रेट है, ब्याज दर है, उसमें बदलाव हुआ है, यानी कि जो इंटरेस्ट रेट है वो इंक्रीज हुई है। तो इस वीडियो में पता लगाने वाले हैं कि दोनों में से किस में आपको है जो ज़्यादा इंटरेस्ट मिलने वाला है। दोस्तों नवंबर 2022 में SBI versus post office fixed deposit की जो न्यू इंटरेस्ट रेट है उसको आप यहाँ पर देख सकते हो कि अगर आप एक साल के लिए जो Fixed Deposit करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, और अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो यहाँ पर आपको 6.10% का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिलेगा, ठीक है। वहीं यहाँ पर सीनियर सिटीजन है तो आपको यहाँ पर 6.60% का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिलने वाला है। वहीं post office में एक साल की FD पर आपको 5.50% का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिलने वाला है। ये जनरल और सीनियर सिटीजन दोनों के लिए है जो एक साल के लिए फिक्स है जो इंटरेस्ट रेट है, ठीक है। अगर आप दो साल के लिए यहाँ पर जो एसबीआई में Fixed Deposit करते हैं और जनरल कैटेगरी से हैं तो यहाँ पर आपको 6.25% का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिलेगा। वहीं अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो 6.75% का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिलने वाला है। दूसरी तरफ यहाँ पर post office में दो साल के लिए अगर आप Fixed Deposit करते हैं तो आपको 5.70% का इंटरेस्ट रेट है वो मिलेगा। तीन साल की अगर एसबीआई में Fixed Deposit करते हैं तो यहाँ पर आपको 6.10% का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिलेगा। वहीं सीनियर सिटीजन को यहाँ पर 6.60% का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिलने वाला है। दूसरी तरफ post office में तीन साल के लिए अगर आप Fixed Deposit करते हैं तो यहाँ पर आपको 5.80% का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिलेगा। और वहीं दोस्तों यहाँ पर एसबीआई बैंक में अगर आप पाँच साल के लिए जो FD करते हैं तो यहाँ पर आपको 6.10% का इंटरेस्ट रेट मिलेगा। और सीनियर सिटीजन अगर FD करते हैं तो उनको यहाँ पर है जो 6.90% का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिलने वाला है, ठीक है दोस्तों। दूसरी तरफ यहाँ पर post office में अगर आप कितना भी पैसा यानी कि पाँच साल के लिए जो Fixed Deposit करते हैं तो आपको यहाँ पर 6.70% का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिलने वाला है, ठीक है दोस्तों। आप अपने नज़दीकी एसबीआई बैंक या फिर post office में जाकर आधार कार्ड, पैन कार्ड और सेविंग बैंक अकाउंट के जरिए जो अपना जो पैसा है वो Fixed Deposit कर सकता है। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। सेविंग और इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करके शेयर कराएं। Thanks for watching.